हेलो दोस्तों, वेरी गुड इवनिंग। स्वागत है सबका इन्फोबेयर चैनल में। दोस्तों मैं हूं आपका बेर। दोस्तों आज है 25 नवंबर और लगभग साढ़े सात बज चुके हैं। दोस्तों मैंने चैनल और सीरीज स्टार्ट की थी, तीन वीडियोस में बना बनाने वाला था और दो मैं ऑलरेडी शेयर्स आपको बता चुका हूं और ये तीसरा शेयर मैं आज आपको बताने वाला हूं। लेकिन दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले और उस शेयर के बारे में बात करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हो या अभी तक आपने अभी तक Subscribe नहीं किया हुआ है तो दोस्तों मेरे चैनल को Subscribe जरूर कीजिएगा और नोटिफिकेशन बेल को जरूर क्लिक कीजिएगा ताकि जब भी, भी हम कोई नया वीडियो अपलोड करें दोस्तों आपको उसका नोटिफिकेशन जो है वो सबसे पहले मिल जाए। और दोस्तों Telegram चैनल भी हमने ओपन करके रखा हुआ है, काफी सारे लोग उससे जुड़ रहे हैं और दोस्तों आप अगर जुड़ना चाहते हो तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे करके रखी हुई है, आप बिल्कुल हमारे Telegram चैनल से जुड़ सकते हो। यहाँ पर हम लोग काफी सारा कंटेंट शेयर करते हैं दोस्तों, काफी सारे चार्ट शेयर करते हैं और सारे के सारे बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है दोस्तों, आपको एक रुपए का भी पेमेंट नहीं करना है। तो चलिए दोस्तों अब शुरू करते हैं आज का वीडियो, जानते हैं आज के शेयर के बारे में। शेयर का नाम आपको बता दूं दोस्तों, शेयर जो है वो एफएमसीजी सेक्टर से बिलोंग करता है और शेयर का नाम है दोस्तों गोदरेज प्रोडक्ट्स, या फिर आप उसको बोल सकते हैं Godrej Consumer Products. अब दोस्तों ये शेयर और ये कंपनी जानी मानी है, गोदरेज को आप मैं हम सब जानते हैं, काफी पुरानी कंपनी है, फैमिली ग्रुप या जिसे कहते हैं आप फैमिली बिजनेस वाली कंपनी है और काफी सक्सेसफुली ये लोग चलाते आ रहे हैं। काफी बड़ी प्रॉपर्टी भी कंपनी से बिलोंग करती है, काफी वर्सेटाइल सेक्टर में ये कंपनी काम करती है। तो अब पहले हम लोग जान लेते हैं कि कंपनी के अभी के जिस जिस कंपनी के और जिस सेक्टर की हम लोग बात कर रहे हैं वहां पे गोदरेज के प्रोडक्ट्स क्या क्या है। तो मैं उसके साइट पर आपको लेकर के चलता हूं। यह है Godrej Consumer Products की साइट। उसके ब्रांड मैं आपको पहले दिखा देता हूं। आप फोटोज देख रहे हो, रिफ्लेक्ट हो रहे हैं काफी सारे, और मैं दिखाना चाहता हूं यहाँ पे इनके ब्रांड कौन से कौन से हैं। देखिए एशिया, अफ्रीका, लैटिन अमेरिका मिलके टोटल 1.15 बिलियन कस्टमर्स है इनके पास, जो बहुत ज्यादा होते हैं दोस्तों। और अगर ब्रांड की बात करें तो आप गुड नाइट को जानते हो, आप गोदरेज एक्सपर्ट्स को जानते हो, शायद आप ये डार्लिंग, सैनिटर और इंसेक्ट को शायद नहीं जानते होंगे क्योंकि मैं खुद भी ये नाम कभी सुना नहीं हूँ। अभी गोदरेज एयर को हम लोग जानते हैं, काला हिट सबको मालूम है, ये और एक हिट है, ये भी मैं नहीं जानता। मेगा ग्रोथ इजी हम लोग जानते हैं, गोदरेज नंबर वन सिंथॉल इसको जानते हैं, ये ब्रांड को भी नहीं जानता, इशू को भी नहीं जानता। गोदरेज प्रोटेक्ट अभी फिलहाल नया आया हुआ है, शायद वो ट्यूब में डाल के छोटा सा हैंड वॉश बनाते हैं, ये वाला ब्रांड है वो।
ब्लेंड को भी मैं नहीं जानता, नुपुर को जानता हूँ, प्रोफेशनल को जानता हूँ, टीबीसी को भी नहीं जानता, रिन्यू को नहीं देखा मैंने कभी, जस्ट फॉर मी, रॉबी, ये वाला, फिर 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 ये नीचे वाले जितने भी प्रोडक्ट्स हैं, I am totally unaware of it, मैंने कभी इनको देखा नहीं है। ऊपर के काफी सारे प्रोडक्ट्स जो मैंने बताए, जिनको मैं जानता हूँ कि मैं टीवी बहुत कम देखता हूँ तो कभी एड्स इतने आते ही नहीं है, ठीक है। तो ये सारे प्रोडक्ट्स है जहाँ पे गोदरेज कंज्यूमर जो है वो डील करता है, जिसमें से काफी सारे ब्रांड इंडियन हैं जो इंडिया में चलते हैं, काफी सारे इंडिया के बाहर चलते हैं। आप देख सकते हो रीजन दिया हुआ है, लैटिन अमेरिका, देखिए ये सारे प्रोडक्ट्स जो है वो लैटिन अमेरिका के हैं, इसलिए हम लोग इसे नहीं जानते हैं। अफ्रीका में भी है, देखिए ये कुछ प्रोडक्ट्स है जो अफ्रीका के हैं, इसलिए हम नहीं जानते। हम लोग इसको निकाल के अगर इंडिया कर लेते हैं या सार्क कर लेते हैं इसको, तो ये सारे हम लोग जानते हैं। ब्लेंड को छोड़ के मैं ब्लेंड को नहीं जानता, जैसे मैंने कहा कि गुडनेस, ये दो ब्रांड जो इंडियन में, ये मैं नहीं जानता, ठीक है। तो ये इनके सारे प्रोडक्ट्स थे। अब मैं नंबर्स दिखाता हूँ, नंबर्स की बात करते हैं तो शुरू करते हैं दोस्तों इसको। पहले तो हम लोग जान लेते हैं कि होल्डिंग पैटर्न क्या है, ठीक है। प्रमोटर का 64% का होल्डिंग है लगभग, तो ये बहुत बड़ा होल्डिंग है जो प्रमोटर के पास है, जिसमें से 0.66% का जो है वो फिलहाल प्लेज्ड है, तो इतनी बड़ी अमाउंट है नहीं, 0.66 अगर आते हैं। एफ ई आई का भी बेहतरीन होल्डिंग है, 26.77% का इसका होल्डिंग है। तो अगर आप कैलकुलेशन कर लो तो 60, 70, 80, 90% का होल्डिंग है वो प्रमोटर्स और फॉरेन इन्वेस्टर्स के बीच में खत्म हो जाता है। डीआईआई का देखोगे तो खाली 4.42% का इसमें इन्वेस्टमेंट है। फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट का इन्वेस्टमेंट बढ़ा हुआ है इस क्वार्टर में, 1.42% हो चुका है। वही एमएफ का भी इन्वेस्टमेंट बढ़ा हुआ है, डीआईआईएस का भी इन्वेस्टमेंट बढ़ा हुआ है और अदर इन्वेस्टर्स का भी इन्वेस्टमेंट जो है वो लिटिल छोटे से पैमाने पे आप बोल सकते हो, आप मेंटेन है या बढ़ा हुआ है, but major of the stakes promoter और फॉरेन इन्वेस्टर्स के पास है। अगर आप थोड़ा आगे बढ़ के देखोगे तो यहाँ पे Kotak standard multi cap fund इसमें इन्वेस्ट करता है, आदित्य बिरला है, कोटक स्टैंडर्ड है, कोटक इक्विटी है, Kotak equity fund direct plan भी है, मतलब कोटक का सबसे ज्यादा इन्वेस्टमेंट फिलहाल इसमें है। आदित्य बिरला का भी म्यूचुअल फंड्स काफी अच्छे अच्छे इसमें इन्वेस्ट करते हैं, तो ये आपके लिए एक प्लस पॉइंट की खबर है। बात को आगे बढ़ाते हैं। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो टिकर टेप पे तो ये फिलहाल इंट्रिंसिक वैल्यू के ऊपर ट्रेड कर रहा है। तो पहली बात, वॉरेन बफेट सर का रूल, इंट्रिंसिक वैल्यू के ऊपर शेयर लॉन्ग टाइम इन्वेस्टमेंट के लिए ना खरीदे, ये एक रूल है। दूसरा अगर आप देखोगे तो रिटर्न एफडी से बेटर है, लेकिन डिविडेंड अच्छा नहीं है इसका। एंट्री पॉइंट बिल्कुल सही, और हम लोग इसको फोरकास्ट की तरफ जाएंगे तो 62% ऑफ द एनालिस्ट जो है वो आपको बोल रहा है कि आपको इसको खरीदना चाहिए। पी 47.55 का है और अगर आप सेक्टर पी देखोगे तो 44.85 का, यानी शेयर जो है फिलहाल महंगा है। और मैं जब भी सजेस्ट करता हूं शेयर बाय करें तो वो 20-25 के आसपास का पी जब होता है तब मैं जनरली सजेस्ट करता हूं कि आपको इसको बाय करना चाहिए। बट फिलहाल ये शेयर बहुत महंगा है। अगर आप इंडस्ट्री का भी देखोगे तो सेक्टर का भी देखोगे तो उसका पी से भी ज्यादा इसका पी है। और दूसरी बात देखिए, पी जनरली बड़ा होना बुरी बात नहीं होती है, लेकिन अगर कंपनी उस पी को जस्टिफाई करती है तो एक बात है। अगर आप आलोक इंडस्ट्रीज या कोई और ऐसी कंपनी ले लो, सैजलन इंडस्ट्रीज जो छोटी कंपनी है फिलहाल, और उसका पी अगर ज्यादा है तो ये कहीं ना कहीं उसके फाइनेंशियल जस्टिफाई नहीं करते हैं उस पी को, तो वहां पे आपको थोड़ा सा अलर्ट रहना चाहिए, ठीक है। ऐसी बड़ी कंपनी जिसके फाइनेंशियल्स अच्छे हैं तो उसका पी भी बढ़िया हो सकता है, और ये डिपेंड करता है आने वाले टाइम के ऊपर, तो इस पे ऊपर आपको ध्यान देना है, ठीक है। बात को, बात को आगे बढ़ाते हैं, थोड़ा सा नंबर्स जान लेते हैं। आरओसी है जो बढ़ रहा है लगभग 18.06, बहुत बढ़िया। आरओई 20.05 यानी 20% का रिटर्न ऑन इक्विटी, बहुत बढ़िया। ईपीएस 15 का है और पिछले 5 साल से प्रॉफिट जो है वो लगभग 10% से बढ़ता हुआ, लेकिन पिछले 3 साल का अगर आप रिकॉर्ड निकालोगे तो प्रॉफिट सिर्फ 6% से बढ़ रहा है। वही सेल्स ग्रोथ की बात करेंगे तो सेल्स 5 साल पहले 4% से बढ़ता था, जो 2.5% पे आ चुका है पिछले 3 साल से। यानी एक चीज समझ में आ रही है कि कंपनी पिछले 3 साल से जो है वो कहीं ना कहीं बिजनेस में उनको थोड़ा सा ऊपर नीचे हो रहा है, उनके कंपटीशन अभी बहुत ज्यादा होने लगा है बिजनेस में, तो ये चीजें होती रहती हैं। ध्यान देंगे अगर इस पे तो देखिएगा स्टॉक ट्रेड जो कर रहा है ये लगभग 8.23 टाइम्स इसके बुक वैल्यू के कर रहा है, यानी अगर आप इसको बेचोगे तो इसकी जो बुक वैल्यू है उससे ये ज्यादा है, यानी आपको यहाँ पे थोड़ा सा अलर्ट होना चाहिए। बट कंपनी को अगर आप देखोगे तो बहुत बड़ा ब्रांड है, तो ये आप थोड़ा सा निगलेक्ट कर सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं है। आ, पुअर ग्रोथ है, जैसे मैंने कहा कि कंपनी जो है पहले पाँच, आ, three point six eight percent से ग्रो कर रही थी, जो अभी 2.62% पे आ गई है, तो ये थोड़ा सा कंसर्न वाला बात है अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए सोच रहे हो। लेकिन हम लोग यहाँ पे आज लॉन्ग टर्म की बिल्कुल भी बात नहीं कर रहे हैं, तो उसको हम लोग कंप्लीटली अवॉइड कर देंगे। नीचे स्क्रॉल करते हुए आओगे दोस्तों तो आपको क्वार्टरली रिजल्ट मिलेगा, तो सितंबर का रिजल्ट आ चुका है, तो दोनों को कंपेयर करेंगे जून और सितंबर को। तो देखिए यहाँ पे पी, देखिए आपको अगर ये पूरा कंपेयर नहीं करना है तो एंड पॉइंट पे आ जाइए, यहाँ पे ईपीएस लिखा हुआ है।
ईपीएस देखिए 2.25 का था मार्च में, फिर जुलाई का जब रिजल्ट आउट हुआ तो 3.86 निकला और जब सितंबर का आउट हुआ तो 4.48 निकला। यानी यहाँ पे ग्रो कर रहा है कंपनी, कंपनी का ग्रोथ यहाँ पे दिख जाता है क्वार्टर बाय कंपनी जितना पैसा कमाता है वो पर शेयर डिवाइड हो जाता है और एट द एंड पर शेयर आपको कितना अमाउंट मिलने वाला है ये यहाँ पे दिख जाता है। अगर वो ग्रो कर रहा है मतलब कंपनी ग्रो कर रही है, ठीक है। तो ये एक चीज हो गई, यानी कंपनी ग्रो कर रही है। पीएनएल के ऊपर से देखोगे तो आप यहाँ पे पता चल जाएगा, ये ईयरली है, हमने यहाँ पे क्वार्टरली देखा, अब ये ईयरली है। ईयरली भी देखोगे तो ये 22.91 था, फिर 14.64 हुआ, फिर 14.94 हुआ, ठीक है। आप डिविडेंड के नीचे आते हैं तो बैलेंस शीट को स्किप कर देंगे, थोड़ा कैश फ्लो थोड़ा इंपॉर्टेंट होता है तो उसके ऊपर आ जाएंगे। कैश फ्लो देखिए कि कंपनी के पास पैसा बहुत कम है, कंपनी के पास 250 करोड़ की रिक्वायरमेंट है, लेकिन पैसा शॉर्ट है, ठीक है। शॉर्ट है यानी कैश कंपनी के पास कम है, कंपनी के पास शायद असेट ज्यादा हो सकता है बट कैश की रिक्वायरमेंट है और फिलहाल वो कम है। अब ये क्यों कम है इसको जो अगर जानना है आपको तो ये पूरा डिटेल जो मैंने एक वीडियो डाला हुआ है आपको आ, कि आप cash flow statement जो है वो किस तरह से पढ़ सकते हो, तो वो वीडियो का लिंक चाहिए तो मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, अब वहां पे जाके वो वीडियो देख लीजिएगा, फिर आके इसको एनालाइज कर लीजिएगा, फिर आपको पता चलेगा कि कैश कम क्यों है। पर यहाँ पे फिलहाल मैं कर चुका हूं तो मैं आपको बता देता हूं, इन्होंने जो है अपना डेट का रीपेमेंट किया हुआ है और लगभग 50% का रीपेमेंट हुआ है डेट का, उसकी वजह से जो कैश है यहाँ पे थोड़ा शॉर्ट हो रहा है, ठीक है। अब नीचे आकर के देखेंगे तो आरओसीई देखिए लगभग पिछले यानी 2016 से एक एक परसेंट से गिर रहा है, 23 था, 22 हुआ, 21 हुआ, 20 हुआ और 19 हुआ। तो यहाँ पे जो ग्रोथ है यानी रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड जो है उसके मुकाबले ग्रोथ थोड़ा कम कम होते जा रहा है। डेटर डेज भी है वो भी कम हो रहा है, डेटर डेज यानी 43 दिन में यहाँ पे पैसा अरेंज हो सकता है अगर रिक्वायरमेंट है तो। अब चार्ट के ऊपर भी देख लेते हैं थोड़ा सा नजर मार के। चार्ट देखिएगा दोस्तों, आ, टूल्स पहले बता दूं, मैंने मैंने यहाँ पे जो इंडिकेटर लगाया हुआ है वो है बोलिंजर बैंड, आरएसआई और एमएसीडी। अब इसके ऊपर अगर आप देखोगे तो दो चीजें समझ में आती है। एमएसीडी जो है वो फिलहाल हमें अपर मूव में यानी एमएसीडी का जो सिग्नल लाइन है वो ऊपर ट्रेड कर रहा है, वही आरएसआई का जो लाइन है वो दिखा रहा है कि प्राइस जो है वो वीक हो रहा है, यानी आज प्राइस हुआ करता था 60 तो उसका ऊपर का प्राइस नीचे गिर के लगभग अभी 53 हो गया, यानी 60 से 53 का हमें डाउनफॉल देखने को मिल रहा है प्राइस में, प्राइस वीक हो रहा है। वही हम लोग अगर वॉल्यूम की बात करेंगे दोस्तों तो वॉल्यूम जो था परसों वो कुछ साढ़े आठ लाख हुआ करता था, जो आज कम से कम दस लाख के आसपास का वॉल्यूम है, यानी वॉल्यूम भी अच्छा है इस शेयर में।
अभी वो निगेटिव है, पॉजिटिव है, वो अलग बात है, बट शेयर में वॉल्यूम होना चाहिए। वॉल्यूम है मतलब शेयर जो है वो वोलाटाइल है, लोग उसमें ट्रेड कर रहे हैं, बाइंग एंड सेलिंग हो रहा है। अब यहाँ पे अगर आप देखोगे तो दोस्तों मैंने दो चार आड़ी तिरछी लाइन जो वो लगाई हुई है, तो वो क्या है मैं आपको समझा देता हूं पहले। ये ब्लू वाली लाइन जो है ये हमें ट्रेंड बताती है। मार्च के बाद शेयर का ट्रेंड जो है वो अप ट्रेंड था और ये आप देख सकते हो लाइन के ऊपर ही शेयर ट्रेड कर रहा है और ऊपर जाते जाते शेयर जो है वो लगभग साढ़े सात सौ के आसपास जा चुका है। और यहाँ पे ऊपर जाते हुए एक लाइन मैंने और लगाई हुई है, ये रेड वाली लाइन है। तो ये लाइन वो है शेयर दोस्तों जहाँ पे एक रेसिस्टेंस बना था, जो अभी शेयर इस लाइन के ऊपर जाने के बाद एक सपोर्ट का रूप जो है वो ले चुका है, यानी ये अभी हमारा सपोर्ट का काम करेगा। ठीक है, अब इसको ऊपर थोड़ा पकड़ के चलेंगे तो यहाँ पे और एक लाइन आपको दिखाई देगी, दूसरी वाली ऑरेंज लाइन है। ये ऑरेंज लाइन ये लाइन है, जब ये शेयर अपना रेड लाइन के ऊपर निकल चुका था तो एक दूसरा रेसिस्टेंस बना रहा था, क्योंकि रेड जो है वो सपोर्ट बन चुका था तो एक रेसिस्टेंस भी बनना जरूरी है। तो यहाँ पे ये बन चुका था रेसिस्टेंस। और जब लाइन इसके ऊपर निकल जाती है, यानी शेयर इसके ऊपर ट्रेड करने लगता है, तो ये बन जाता है सपोर्ट और इसके ऊपर और एक रेसिस्टेंस बन जाता है। जैसे अगर आप देखोगे तो यहाँ पर एक बात भी पता चलती है, ये शेयर ऊपर निकल के ऊपर वाला ग्रीन लाइन को टच करके वापस नीचे आ गया, यानी ये बन ग्रीन वाला बन गया रेसिस्टेंस और ये बन गया सपोर्ट। और जब ये सपोर्ट टूट जाता है तो ये बन जाता है नीला लाल वाला दूसरा सपोर्ट। ठीक है, अब यहाँ पे एक बात समझिए, बोलिंजर बैंड की तरफ देखोगे तो अभी शेयर जो है वो सिग्नल लाइन के ऊपर और अपर लाइन के थोड़ा नीचे क्लोज हुआ है, यानी कि हमारा जो सपोर्ट है एग्जैक्टली वहां पे शेयर आज क्लोज हुआ है। अब यहाँ पे अपॉर्चुनिटी क्या है और किस तरह से बनती है, यहाँ पे आपको ये छोटा सा ट्रायंगल बना हुआ दिख रहा होगा, ये ब्लू लाइन का और ये ऑरेंज लाइन को अगर जोड़ दोगे तो एक ट्रायंगल बना हुआ दिखाई देता है। ठीक है, तो ये ट्रायंगल जो है इसे कहते हैं फ्री स्पेस। यहाँ पे आपको जो है ये आपका टारगेट होता है, यानी सिक्स नाइन सेवन से लेकर के आपका टारगेट बन जाता है सेवन फिफ्टी का। अभी आपको बाय कहां पे करना है, जैसे ये शेयर यहां से नीचे आना शुरू हो जाता है आपको करना है इंतजार। ठीक है, और जैसे ये यहाँ पे कहीं पे बीच में एक सपोर्ट लेकर के ऐसे ग्रीन लाइन या फिर ऐसे ग्रीन लाइन बना देता है, यानी अपना सपोर्ट कंफर्म कर देता है और दूसरा ग्रीन कैंडल लगा देता है। देखिए मैं पहले नहीं कहा, दूसरा ग्रीन कैंडल अगर लगा देता है ये और अच्छे या फिर पहले लाइन पे अच्छा अपमूव दिखा देता है तो आपको वहां पे करनी है खरीदारी, स्लॉट में खरीदारी करनी है दोस्तों, पूरा पैसा एक साथ नहीं डालना है, स्लॉट स्लॉट में खरीदारी करनी है। ठीक है, तो स्लॉट स्लॉट में करेंगे खरीदारी और जैसे जैसे शेयर ऊपर जाएगा आप अपने शेयर को ऐड करते जा सकते हो। और जैसे ही शेयर ये रेड लाइन के ऊपर निकल जाएगा आप यहाँ पर कहीं पे बड़ी खरीदारी करके इसको जो है वो 50 से लेकर के तीस तीस से लेकर के पचास पॉइंट तक का बहुत बड़ा मुनाफा यहाँ पे कमा सकते हो। तो बाइंग शुरू करनी है आपको लगभग जब ये शेयर यहाँ से नीचे आकर के वापस ग्रो, समझिएगा ये आ गया सिक्स सिक्सटी पे और बाउंस बैक दिखाया गया सिक्स सेवेंटी पे चला जाता है, तो यहाँ पे बाय करना है तो सिक्स सेवेंटी से लेकर के सिक्स सेवन हंड्रेड तक, यानी आपको लगभग वो फोर्टी पॉइंट्स और ऊपर का फिफ्टी पॉइंट, सौ पॉइंट का बेनिफिट जो है यहाँ पर आप कमा सकते हो। और अगर शेयर यहाँ से नीचे चला जाता है, आप यहीं पे बाय कर लेते हो और नीचे चला जाता है, तो भाई आपको स्टॉप लॉस बुक कर लेना है और बात को खत्म कर देना है, ठीक है। यहाँ से ऊपर बाय है, यहाँ से नीचे स्टॉप लॉस बुक है और टारगेट रहेगा सेवन फिफ्टी का। तो दोस्तों ये था मेरा point of view Godrej consumer product के बारे में। अगर आपको एक वीडियो अच्छा लगा है तो मेरे चैनल को Subscribe जरूर कीजिएगा और Telegram चैनल से जरूर जुड़िएगा। दोस्तों मिलते हैं बहुत ही जल्द अगले वीडियो में किसी और शेयर के साथ, तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच.